तो फाइनली दोस्तों आप लोगो देखोगे ट्रेंट ने अपने quarter 2 के number disclose कर दी है बई तो कैसे रहे हैं यह results चलिए देखते और इसका जो impact है वो हमें कैसा देखने को मिलने वाला ही share के उपर तो यहां पर हम discuss करने वाले हैं इसके जो consolidated statements है इसको लेकर all figure in rupees क्रोड में दिया 150 क्रोड का और previous year के same quarter से compare करोगे तो वहां पर आपको 3062 क्रोड की जो income है वो देखने को मिली है company की यानि कि year to year आप लोग compare करोगे तो इसका जो revenue है ना भई वो हमें increase होती हुए नजर आ रहे है and quarter to quarter भी इसका income increase हुए हाफ फिर में भी आप लोग देखोगे income हमें increase होती तो overall income तो ठीक है इसके बाद expense लेखेंगे यानि जो खर्चे किये company ने तो current quarter में expense कैसे 373 क्रोड के previous में 374 क्रोड के और previous year के same quarter में 3773 क्रोड के यानि कि यह स्वरी 2773 यानि कि year to year basis पर expense बढ़े है and quarter to quarter भी expense बढ़े है बट अपके बार जो revenue है ना वो क्या भी expense से ज्यादा है मतलो company ने फिर से profit ही बनाया है बट profit कितना है चलिए देख लेते भी net profit for the period या फिर after tax quarter यहां पर देखोगे 335 क्रोड का profit है बहीं जो previous quarter से 288 क्रोड था वहां से increase हुआ भी इसका profit यह उनियर वेसिस पर increase है लगबग 50% के लेकिन क्यों के वेसिस पर इसका profit टूट है ठीक है हाफिर में भी आप लोग देखोगे profit almost double होती हुए नजर आ रहे है and इसके लावा earning per share के अगर बात कि जाए यानि कि जो इसका EPS बगएर है चलिए वह आपको मैं दिखा देता हूं बई यह देखोगी इसका जो earning per share है लगबग 9 रुपे 53 पैसे प्रिवेस में 11 रुपे 4 पैसे था और प्रिवेसर के सेम quarter में लगबग 6 रुपे 60 पैसे के आसपास इसका EPS भी हमेंजर अभी क्यों के वेसर पर डाउन आती हुए नजर आए तो आप लोग देखो कि results ठीक है तो इसके उपर आप लोग देखो कि stock आपको एदम crash होती हुए नजर आ रहे है तो crash क्यूं हुआ यह यह तो फिर आप लोग देखो क्वाडर टू-कौर्टर वेसर पर जो results आए है इसका impact हो सकता है ठीक है quarter to quarter results थोड़े खराब है ना इसके अलावा आप लोग देखोगे या फिर यह हो सकता है कर्ड कि जो इसके market है न भी यह एक बड़ा रिजन हो सकते है क्योंकि market में भी बड़ी गिरावट है यहां पर margins की हम बात करें तो आप लोग देखोगे इसका जो margins है six month hundred गा दि market से वह increase हुई है borrowing अगर बात करें company के ऊपर debt की तो debt यहां पर आप लोग देख सकते हो जो है borrowing यहां पर हमें करीब पिछे के मुकाबले सेम देखने में कोई changes नहीं भी खास इसके अंदर ठीक है और यह cash flow statement से देखना चाहो तो देख सकते हो भी और बाकि यहां पर कोई और वीडियो